स्टापलस का मोस्ट पॉपलर बेहदी डर्माटिक शो यह है मौबबते से जुड़ी होते एक और बड़ी खबर हम आप सबी कले लेकर आया हैं जिस सुनकर आप भी चौक जाएंगे फिल हमारी हेडलाइन बढ़कर तो आपने अंदाजा लगा ही लिया होगा कि हम बात करने जा रहे हैं अशोक और इशिदा की जी हाँ जब से सिल्गी कहानी में लीप की शुरुआत हुई है तब से अशोक दे रहा है इशिदा का साथ और यही वज़ा है कि इशिदा भी रमन से मिल पा रही है ति दूसी तरब भला परिवार के एक-एक मेंबर को अभी भी यही लगता है कि अशोक है पहले जैसा और हर बार की तरह इस बार भी हो किसी बहुती बड़े मकस्त से आया है लेकिन आपको उता दे कि इस बार सच में अशोक सुधर गया है और वो चाह कर भी रमन और इशिता के साथ कुछ गलत नहीं कर सकता है लेकिन यहाँ भी कहानी में एक बहुती बड़ा ट्विस्ट है और वो ट्विस्ट ये है कि अब शायद किस्मत नहीं देना चाहती है इशिता का साथ और नहीं होने देना चाहती है रमन और इशिता को एक क्योंकि अब बहुत ही जल रमन एक बहुत ही बड़ा डिसीजन लेने वाला है विलियस एक लीडिंग वेबसाइट की माने तो रमन इशिता को अशोक से शादी करने के लिए कहेगा जिसके बाद जैसे इस बात के बार में शिता को बता चलेगा तो वो भी चौक जाएगी और एक बाद फिर से अपनी खुशी को नजर अंदास करके वो भी देगी रमन का साथ और कर लेगी अशोक से शादी जिसके बाद अब इस यल की कहानी में कौन से नेट विस्ट आता है इस बात की पूरी जानकारी हम आप सभी तक पहुचाते रहेंगे तब तक एलिए बन रहे हैं हमारे साथ और साथ ही सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टॉप नूज जस फुर यू टॉप नूज से अमित की रिपोट